नमस्कार दोसों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोसों आने वाले शाथ दिन आपके शाथ जनम के बराबर होंगे जैदोसों बश आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखेगा दोसों आपको हर एक बात शमज मैं आएगी जैदोसों आपको बता दें कि अब आपके जुनकाल से बुराई का अंत होने वाले हैं, अब आपके जुनकाल में खुश्यों की बार आने वाली हैं, जे दोसों, आपको बता दें कि बहुत दिन हो गए, जब आप अपने कश्ट को लेकर चल रहे हैं, लेकि दोसों अब आपको बता दें कि अब आपके कश्ट का बाश तोटने वाले हूं और ये कि क stap डेकर ने कर कर आई ये चींडी है के बढ़ा घृब या की बाताई दोस्ति के पूरी दिनों में रह juicy कि आपके लाँघाव में ही होने वाले हैं साधosa और इनकी पहले अच्ची सत्तिती में है कि दोस् defendant की प्रभाव है जो शनी की दिश्टी है बहुती सुभ है आपके लिए और शाथ सथ दोस्ता में आपके लावभाव के शाथ साथ आपके श्वास्त और आपके शिक्षा के लिए भी बहुत ज़्यादा महत पुन शाब्त होगी दोस्तों एकार का ध्यान रखना होगा और इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और सुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्यान शे समझेगा यह में शबी महत्पुन जानकरे को बारे में बात करेंगे कि यह शब्ता की शिरुआत से लेकर अंत तक आपको हों कि आपका लव-लाइब स्वास्त के रियर और पारल यून परतेक जद में कौन-कौन शे बड़े शुदार होने वाले हैं शाद दोस्तों यह में आपको कौन-कौन शे लाब के नए मुक्त खुलने वाले हैं शाति भगवान श्रंदेव और मालक्षमी का शिरुबाद य दोस्तों विडियो को एक प्यारा शे लाइक अभी कर दें और कमेंट बहुच में शार्द भाव्षी जय मालक्षमी जय शनीदेव लिग दें लक्षमी और भगवान शिंदिव आपके जुनकाल के शारे कश्टों को छड़ में हर लेंगी जब दोसों शब से पहले दोस्तों आपको बता दें कि यह श्मी आपको कौन से विश्चेस बातों का ध्यान रखना है दोस्तों आपको बता दें कि आपका जो चाल है जो चलन है दोस्तों लोगों से बहुत ही अलग है आप कभी किशी के पचड़े में नहीं पढ़ना चाहते हैं जो भी जुनकाल में कारी करना चाहते हैं और यह आपके खुड़ी शब से अलग आपको बनाती है और जुनकाल में आपकी जो शफलता होती है सब से अलग होती है और सब से मुची ही होती है जे दोस्व मशरती दोस्व कुछ य unchakия हो जाते आपके जुनकाल में आपकी जुनकाल में इसे कराण आपको इसे और इसे आशावधार में आपको घुवर movie ऐसे पाल कुछ धिऑ के लिए आशमय आपको शामा कर्णा करना पड़ता था है दोस्मों मूँ मीठा भोलने वाले विक्ति चेस में आपको बचना होगा कि दोस्मों अक्सर पिछले स्मय शुमकल जाए तो कि आपके शामने बहुत इंञ debates करते हो शामने बहुत भायशारे वाले Буд Prime बिवाहिवार करते हो लेकिन दोस्तों जब कार की बारी आती है जब आपको उनकी शाहिता की बारी आती है तो दोस्तों वे दुम डुबा कर भाग जाते हैं दोस्तों एक परकारशिक कहें ये लोग शिर्प और शिर्प आपको पाश फैदा ही लेने के लिए आते हैं जिया दोस्तों जब इनका काम निकल जाता है तो दोस्तों यह आपको अपनी वाकाद दिखा देते हैं यहीं चाहते हैं कि कब आप गड़े में गिर जाए और दोस्तों यह उपर रहकर आपके गिरने परहाशी जिया दोस्तों आपको बताया दें कि पिछले शमय आपके जुनकाल में ऐसी दर्दना बहुत आपको कष्ट हो रहे हैं लेकिंगे दोस्तों हम आप शिभी को अब यहीं बताना चाहेंगे कि जुनकाल में कभी भी किसी को उपर निश्वार्थ भावशे बिश्वास ना करें जे दोस्तों आपको बता दें कि इस दौर में आजकी यूग में जो भी निशान किसी को पर निश्वात भावशी विश्वास करता है दोसों अक्षर लोग उन्हीं के उपर धोके देते हैं उन्हीं को दोसों अपने मुह का निवाला बना लेते हैं जे दोसों आपको बताते कि आपने पिछले कईश्य में से लोगों की मदद करते आ कभी भी किशी के परती आपके दिल में छलकी भावना नहीं रही है दोस्तों इतना मदद करने के बाद इतने अच्छे दिल और इतने शदबुद्धी रखने के बाद भी लोग आपको इस्तमाल कर लेते हैं दोसों उन्हें लगता है कि आप बिल्कुल ही बेवकुप हैं बिल लोगों को आप लगातार शाहता करते आ ह्रेहें दुस्तों वहाई लोग आपको भी ॉब हाग्डे में गिराना चाहता है जिन पर ज्यादा विश्वास करते ही वह आपको दोके देते ह्रम तुछ दोसुं क्यों आप फिर से रखने कारेंगे दोसुं आपको बदा दिकि अब इपको इस प्रकार नियम बना लेगी कभी भी जो भी चिज आपकी जुनकाल के लिए नुक्षान दे हैं जिन पर आपको शक होता हूँ दोस्तों इसे कारी करने से बचें इसे लोगों के शाथ रहने से बचें और अपने जुनकाल में आगी बढ़ने के लिए आपको इन शबी बातों का ध्यान रखना बहुत ज्यादा जिन दोस्तों तो आए दोस्तों से कैंशाथ बात करते कि आने वाले यह जो शक्ता है आप शिबी की जुनकाल में कौन-कौन शी बड़ी खुश्कपरी आपको मिलने वाली है और कौन-कौन शी कारी आपके लिए भागी शाली शाबित होंगी दोसों यस्मी अपना कोई भी कार्य करने से पहले उसकी पूरी उजना का प्रारुप बनाना आपको कार्यों में गलती होने से बचाएगा किसी फिरिव्यक्त की, आपको मदद करने पड़ सकती है परनदों दोसों आपको बदा ज bereitsे तो दोस्तों यस्रमे मामा पक्षों के साथ संब्धनों को खराब ना होने दें यह जो समय है आपके लिए आपका अधिकतर समय घर्ष्रे बाहर वाईतिते होगा और दोस्तों प्रंदुश कोई भी लाव देंग नेतिजा आपके शामने यसमय नहीं आएगे दोस्तों यह पारे में आप काफी दिनों सिंतिजार कर रहे थे दोस्तों उसी समधित प्रगति इसमें आपको नजर भी आएगी आपको बता दे कि परिवार से दूर रहने वाला व्यक्ति घर लोटने की कोशिच कर सकता है विदेश में रहने वाले व्यक्ति दोवरा आपको कोई अच्छी खबर यसमें मिल सकती है और इसको प्रांत दोस्तों यसमें आपके लिए समय होंगे आपको बता दे कि दोस्तों भावनातों ग्रूप से अपने आपको मजूद आप महसूर करेंगे तदा घर परिवार और वेशाय में उचित समाज़स भी यसमें बना रहेगा दोस्तों रूची पुर्म कारियों में समय को उतित करें यह आपके लिए बैतर होंगे आपको इसे नहीं उर्जा की और भ्यूती भी होने वाली है दोस्तों आपको पताते कि गुना अतमक और रशनात्मक्षमंदिक कारी में आपका विशेस यसमें रूजहान बढ़ेगा और इसको अधिकारियों के साथ संबन्द खराब नहीं दे यह आपको अपने ओफिस के काम का विशेस ध्यान देना चाहिए यह आपके लिए बैतर होंगे शायदार शमंदिक बिजनस में यसमे मुनाफ़ा होगा अपने सहीवों की निरले में विशेस महत दे यह आपके लिए बैतर होंगे जो कि आपके लिए इसमे फायदे मन शाबित होंगे दोस्तों आपको बता दें कि सायदार शमंदिक कार यसमे मुनाफ़े में रहेंगे तो था पार्टनर के शाथ आपसे सयोग और शलाव अयुशाय को और अधिक गतिय परदान करने वाले हैं नए उनुमंद भी आपको प्राथ होंगे नोगरी पीशा को कोई महत्पून अथर्टी भी इसमें प्राथ हो सकती है और इसको प्राहं दोस्तों यसमें अगर आपकी लव लाइप को बात करें अर्थात आपके पारी वर एक जिवन की तो दोस्तों फ्रेम सम्वंदों में नजदिखिया आने वाली है पती पतनी के सम्वन में एगो को लेकर नोग जोग रह सकती है आपको बता दें कि अपने ताम पती जिवन में मधूर बना कर रखना आपके लिए आपकी जिवदारी होगी तो दोस्तों यह में आपको अपने वहाने प्रस्रें में रखना है और को भी कारियर को करने शुबल इपने जिवन शाथी का शलाह अवशले यह आपके लिए अश्व में भैतर रहने वाले हैं और इसको फ्राहन दोस्तों में आपके लब लाइफ के लिए जिसे होंगे आपको बता दे कि पती पतनी किये किसी बात को लेकर नौक जोग तो रहेंग और शाथी दोस्तों परिवार वाफित नेदिकी मित्रों के साथ को श्रमे वजतित करने से शमद में और अधिक मजबुती आएंगी तो इन पर भी आपको ध्यान देना चाहिए शाथी इनसे पारिवर वातारण और भी स्वार्द पून बना रहेगा और इसको फ्राहन दोस पूसे शमें आपके स्वास्ति आपको बता दें अगर आप साथने के रोखेंगे तो अत्में आपका स्वास्ति होगा कभी-कभी मनोबल में कुछ कमी भी महसु होगी प्रतु जल्दी ही आप इसी जिति पी उबर जाएंगे तो दोस्तों यह अपको इन पर ध्यान देना च यह सभी चीज़ आपके स्वास्ति लिए पैता होंगे